Hello dear friends, you are most welcome in my YouTube channel Adarsh Institute of English. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Francis Bacon के बारे में, जो कि आपके LT Grade के कोर्स में फ्रंट नंबर पे हैं या सबसे पहले नंबर पे हैं, जो कि फिक्शन टॉपिक में हैं। वैसे तो ड्रामाज, बहुत सारे ड्रामाज भी इसमें LT Grade में आपके सिलेबस में दिए हुए हैं। प्रोज एंड फिक्शन है, ग्रामर तो आपकी है ही, कंपलसरी है। जैसा कि आपको पता है, अभी हाल में ही आपका यूपी टीजीटी पीजीटी ये एग्ज़ाम फिनिश हुआ है। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जिन्हें अभी से ये होप या उम्मीद हो गई होगी कि उनका इसमें होना मुश्किल है। कुछ ऐसे भी हैं जो या जिन्हें कि पूरा कॉन्फिडेंस है कि हाँ उनका सिलेक्शन श्योर है, जिनका स्कोर अच्छा है। तो इसमें टेंशन की कोई बात नहीं है। वैकेंसी बहुत सारी हैं। अब जैसे कि आने वाली हैं सत्ताईस हज़ार वैकेंसी यूपी टीजीटी पीजीटी की। वैसे भी अब तक जो है इतनी बड़ी वैकेंसी कभी नहीं आई है, जो पंद्रह सोलह हज़ार ये वैकेंसी 2021 में ये हुई थी अभी, और ये सबसे बड़ी वैकेंसी मानी जाती थी टीजीटी पीजीटी की। लेकिन अब जो सत्ताईस हज़ार अगर वैकेंसी आ जाती हैं तो इससे बड़ी वैकेंसी या भर्ती यूपी टीजीटी पीजीटी की ना तो कभी हुई है और ना कभी होगी। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए हम लोग शुरू करते हैं अपना LT Grade का कोर्स। तो LT Grade के बारे में ये मेरी पहली वीडियो है जो कि Francis Bacon के बारे में है। मोस्ट इम्पोर्टेंट एक एसेस्ट हैं ये, जिन्हें कि फादर ऑफ इंग्लिश एसेज कहा जाता है। फादर ऑफ इंग्लिश एसेज इन्हें यूँ ही नहीं कहा जाता, इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और LT Grade में जैसे कि आपका पहले 2018 में शायद जो इसका एग्ज़ाम हुआ था LT Grade का, जो सेंटर बाहर गए थे, उसमें बेकन के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन आए थे। ये कि तो यही आया था कि बेकन एसे को क्या पुकारते हैं, तो जिसका आंसर था डिस्पर्स्ड मेडिटेशंस, अपने एसे को पुकारते हैं Francis Bacon. तो शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो जो कि है Francis Bacon के बारे में। मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स मैंने लिखे हैं, ज़्यादा फालतू डिस्कस नहीं करूंगा। तो देखते हैं, शुरू करते हैं अपनी वीडियो Francis Bacon के बारे में। देखिए, Francis Bacon जो कि रिलेट करते हैं एलिजाबेथन एज से, एलिजाबेथन एज के हैं आपके Francis Bacon. Francis Bacon was an Elizabethan English philosopher थे ये, स्टेट्समैन थे, साइंटिस्ट थे, ज्यूरिस्ट थे, ऑरेटर थे और ऑथर थे। तो साइंटिस्ट क्यों थे? क्योंकि इनका जो मेथड था वो था साइंटिफिक मेथड, ठीक। और इनका जो लाइफ पीरियड है, तो इनका जन्म हुआ था 22 जनवरी 1561, 1561 में इनका जन्म हुआ था। इनकी डेथ हुई थी 1626 में। और इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? York House near Strand in London. York House Strand London में इनका जन्म हुआ था। बात करें इनके माता-पिता की, तो इनके जो माता-पिता मतलब इनके जो पिता थे उनका नाम था sir Nicholas Bacon. Sir Nicholas Bacon इनके पिता का नाम था, जो कि एक इंग्लिश पॉलिटिशियन थे। इसके पिता Francis Bacon के पिता कौन थे? English politician. और माता का नाम था एनी बेकन, ये इनकी माता थी। अब अगर बात करें इनकी एजुकेशन की, तो he entered Trinity College Cambridge. उन्होंने ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज में प्रवेश किया था जब वे कुल 12 वर्ष के थे। जब इनका जन्म हुआ था 1561 में, और जब 12 साल के वो थे जब उन्होंने इस कॉलेज में एंटर हुए थे, तो जो 12 साल के थे कितना हो जाएगा? 1573, तो 1573 की बात है ये। He was also educated at the University of Poitiers. इस यूनिवर्सिटी में भी उन्होंने अपना स्टडी, अपनी पढ़ाई की थी। और he met Queen Elizabeth first, और उनकी जो मीटिंग थी यह वह क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट से भी मिले थे, क्योंकि जब इनका जन्म हुआ था तो उसमें इंग्लैंड की महारानी क्वीन एलिजाबेथ ही थी, जो कि 1558 को सिंहासन पर बैठी थी और जो कि चली थी 1603 तक। तो उसी पीरियड के बीच आपके Francis Bacon थे। तो जब वो एलिजाबेथन फर्स्ट, एलिजाबेथन नहीं होगा, एलिजाबेथ होगा, एलिजाबेथ फर्स्ट से मिले थे, तो वो उन्हें क्या पुकारती थी? The young Lord keeper, वो इन्हें ये पुकारती थी। तो इस बात का ध्यान रखें। अब ये क्वेश्चन ये आ भी जाता है कि who called Bacon the young lord keeper, तो the bacon के लिए यंग लॉर्ड कीपर कौन पुकारता था? वो थी क्वीन एलिजाबेथ। या ऐसे भी आ सकता है कि क्वीन एलिजाबेथ बेकन को किस नाम से पुकारा करती थी, तो हो जाएगा the young lord keeper, right. अब बढ़ते हैं उनके पार्लियामेंट्री करियर। पार्लियामेंट्री करियर जो है इनका, यह कह सकते हैं पॉलिटिकल करियर। तो he was elected MP, वह एमपी चुने गए, कई बार चुने गए। नंबर एक बॉसनिंग कॉर्नवाल, यहाँ के चुने गए थे 1581 में। उसके बाद मेलकॉम्ब यहाँ के 1584 में, फिर टॉन्टन यहाँ के 1586 में, फिर लाइवरपूल इसके 1588 में, और जो मिडिल सेक्स यहाँ के थे 1593 में। तो इस तरह से आप ये देख सकते हैं कि एक, दो, तीन, चार, पाँच बार यहाँ के वो एमपी चुने गए हैं। कहाँ कहाँ के? Cornwall, Melcombe, Taunton, Liverpool, Middlesex, जो कि डेट लिखी हुई है कॉर्नवाल के 1581 में, उसके बाद तीन साल बाद मेलकॉम के 1584 में, उसके बाद टॉन्टन के दो साल बाद 1586 में, लिवरपूल के 1588 में, फिर मिडिलसेक्स के 1593 में, इक्यासी, चौरासी, छियासी, अठासी, नाइन्टी थ्री। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट पेज की ओर। He later sat three times for Ipswich, ये प्लेस का नाम है, यहाँ के भी उन्होंने पोस्ट संभाली है। कब कब? 1597 में, फिर 1601 में, फिर 1604 में, सत्तानवे, सोलह सौ एक, सोलह सौ चार तक इप्सविच। क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट जो हैं वो कौन थी? क्वीन थी कहाँ की? इंग्लैंड की। कब? पंद्रह सौ अट्ठावन से 1603 तक। आफ्टर हर उनके बाद में जेम्स फर्स्ट जो थे किंग ऑफ इंग्लैंड हुए थे। ये तो आपको पता ही है, अभी बताया था कि 1558 में क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट थी जो कि 1603 तक थी, 1603। उसके बाद आते हैं जेम्स फर्स्ट, ये थे 1603 से 1625 तक, तो वही दिया गया है इसमें। इसलिए जब ये आ गए थे Kings James first of England, तो Francis Bacon जो थे उन्हें अवार्ड दिया गया था नाइटहुड का 1603 में, किसके द्वारा? जेम्स फर्स्ट के द्वारा ही दिया गया था। अब थोड़ा और देखते हैं इनकी मैरिड लाइफ के बारे में। ही मैरिड एलिस बार्नहम, उन्होंने शादी की थी एलिस बार्नहम से 1606 में। तो 1606 में इनकी शादी हुई थी, उस टाइम इनकी एज थी 45 और जिससे शादी की थी उसकी एज थी मात्र 14 ईयर्स, मतलब ये थे 45 साल के और वो थी 14 वर्ष की। तो इस तरह से हम कह सकते हैं 31 साल बड़े थे वो, किससे? एलिस बार्नहम से। उसके बाद हैं important points about Francis Bacon. Francis Bacon के बारे में जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं क्या है? He was awarded with the office of solicitor general in 1607 में, मतलब 1607 में उनके लिए अवार्ड क्या किया गया था? The office of solicitor. जानते हैं आप, सॉलिसिटर होता है वकील। He was named treasurer of Gray's Inn, treasurer of Gray's Inn ये भी कहा गया था, नाम दिया गया था 1608 में, मतलब यहाँ बुलाया गया था। He was appointed, उन्हें अपॉइंट किया गया था, कहाँ पर अपॉइंट किया गया था? अटॉर्नी जनरल, अटॉर्नी जनरल जो है उन्हें अपॉइंट किया गया था 1613 में। उसके बाद ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये दो। He was appointed, उन्हें अपॉइंट किया गया था रीजेंट ऑफ इंग्लैंड, कब? 1617 में। उसके बाद लॉर्ड चांसलर 1618 में, मतलब रीजेंट ऑफ इंग्लैंड 1617 में और लॉर्ड चांसलर 1618 में।
फिर एक पॉइंट है ये, the king James first, जो किंग जेम्स फर्स्ट थे उन्होंने क्रिएटेड क्या, Bacon Baron Verulam of Verulam, ये बैकन के लिए कहा गया है। और बैकन तब से क्या जाने जाते थे, Francis Lord Verulam, Francis Lord Verulam इसके नाम से उन्हें पुकारा जाता था। ये था। अब देखते हैं और नेक्स्ट पेज, उसके बाद है end of his public वो पब्लिक कैरियर। पब्लिक कैरियर में किस तरह से उनके एंड हुआ था, तो इसमें क्या है, he was charged of corruption, उन पर जो है भ्रष्टाचार का आरोप लगा था और उनका जो पब्लिक करियर था 1621 में समाप्त हो गया था। 1621 में जब उन पर करप्शन का चार्ज लगा था तभी कह सकते हैं उनका पब्लिक कैरियर एंड हो गया था। और he was died of pneumonia, वह निमोनिया से मरे थे और कहाँ पर, एट हाईगेट आउटसाइड लंदन, और दफनाए गए थे सेंट माइकल्स चर्च, यहाँ पर उन्हें बरी किया गया था। उसके बाद है बेकन के वर्क्स। ये कह सकते हैं जो इतना लिखा हुआ है ये, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं कुछ, यहाँ से तो एक क्वेश्चन बनता ही है। His three editions of essay, उन्होंने जो एसे लिखे थे Francis Bacon में, वैसे भी उन्हें फादर ऑफ इंग्लिश एसे कहा जाता है, तो जो उन्होंने एसे लिखे हैं वो उनके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। थ्री एडिशंस थे। बात करें उनका फर्स्ट एडिशन जब ये आया था, ये आया था 1597 में। तो जो फर्स्ट एडिशन आया था 1597 में, इसमें मात्र 10 एसे थे, ठीक। और इस एसे के लिए उन्होंने डेडिकेट किया था अपने भाई एंथोनी को। जैसे कि आपके जो कोर्स में ऑफ स्टडीज जो एसे है, जो कि Francis Bacon ने लिखा है, आपके कोर्स में दिया है LT Grade में, ये आपका एसे जो था इसी एडिशन में आया था पहले वाले में। फिर सेकंड वाले में भी इसे ऐड किया गया था। तो अब बात करें उनके सेकेंड एडिशन जो आया था वो आया था 1612 में, 1612 में। इसमें सभी ऐसे थे 38 और ये डेडिकेट किया गया था जॉन कॉन्स्टेबल के लिए, ठीक है। उसके बाद आया थर्ड एडिशन, उनका जो थर्ड एडिशन था ये आया था 1625 में, इसमें थे 58 एसे। मतलब जो थर्ड एडिशन था वो 1625 में आया था, इसमें 58 एसे थे। या इसी को हम क्या कह सकते हैं, कौंसिल्स सिविल एंड मॉरल, ये इसी का नाम है। ये डेडिकेट किया गया था जॉर्ज बिलर्स के लिए। तो ये थ्री उनके एडिशन से ध्यान रखें। ध्यान क्या रखना है, केवल इतना कि 1597, 1597, 1612, 1625, ये इतना ध्यान रखें। ये 10 38 58, ये ध्यान रखें 10 38 58, ठीक। First edition, second edition, third edition, ऐसे कितने हैं, 10 38 58।
उसके बाद उनके जो वर्क्स हैं, एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग, ये वर्क है उनका एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग। जो बेकन का एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग है ये पब्लिश हुआ था 1605 में पहली बार, और it was consisting of two books, इसमें दो किताबें हैं और ये डेडिकेट किया गया किंग जेम्स फर्स्ट के लिए, राइट। 1605 में पब्लिश हुआ है और डेडिकेट किया गया है किंग जेम्स फर्स्ट के लिए। अब देखते हैं नेक्स्ट पेज को। इसके बाद है जो अभी हमने डिस्कस किया था एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग। जैसा कि आपको पता है ये पब्लिश हुआ था 1605 में, 1605 में ही पब्लिश हुआ था। इसमें कितनी बुक्स हैं? टू। कैसी हैं? इन द फर्स्ट बुक, पहली बुक में बेकन पॉइंट्स आउट, बेकन बताते हैं हिज डिसक्रेडिट्स, या कह सकते हैं अपनी नापसंदगी, किसके लिए? ह्यूमन ऑफ लर्निंग, सीखने के लिए, फ्रॉम ह्यूमन डिफेक्ट, मानव के डिफेक्ट से। सेकेंड बुक में जो है ही प्रोवाइड्स द सर्वे, वह एक सर्वे बताते हैं और क्लासिफिकेशन बताते हैं ऑल काइंड्स ऑफ नॉलेज, हर प्रकार के ज्ञान का। तो ये हो गया आपका एडवांसमेंट ऑफ लर्निंग। तो फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही डिस्कस करते हैं। कल की वीडियो में डिस्कस करेंगे कुछ उनके और वर्क्स हैं, जैसे कि नोवम ऑर्गनम है, न्यू अटलांटिस है, और उनके जो फेमस पॉइंट्स हैं वो हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कुछ और डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।